ऐसी मशीन लगाऊंगा इंदुस्तान के एक एक गिरीब आदमी को देश की राजनीती के दो सबसे बड़े चहरे इनके दो ऐसे बयान जो एक वाटसेप से दूसरे वाटसेप तक फॉरवर्ड होकर फुदकते रहे और जूट के पैरों से रफ्तार पकड़ते रहे जूट जो इतना चला इतनी बार बोला गया इतनी तरहा से इतनी स्क्रीनों पर दोहराया गया कि करोणों लोगों के लिए वो खरा सच बन गया वो 11 नवंबर 2017 का दिन था गुजरात चुना प्रचार के लिए राहुल गांधी पाटन में थे तब के कॉंग्रेस उपाद्यक्ष मंच पर आए और कुल 1440 सेकंड टक बोले लेकिन वाइरल हुए ये 7 सेकंड अब देखिए पूरा बयान यानि कुछ शब्दों पर कैची चली और बयान की कतरन देश भर में फैल गई इतनी कि पूरे सत्से वाकिफ रहने वालों ने भी राहुल को छोड़ा नहीं ये आज दिन राप किसान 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 बेउलना शुरू किया है दो हजार उन्नीस में लोग सभा चुनाव से पहले आपको राहूल गाधी के इस पुराने बयान को लेकर तमाम भाशन सुनने को मिलेंगे भरपूर मजाग भी उड़ाया जाएगा लेकिन अब आप पूरा सच जानते हैं एक सेकंड जरा ब्रेक लगाते हैं इसको खीच कर थोड़ा पीछे ले जाते हैं अरे एक बार यह जो चोर लुटेरों के पैसे विदेशी बैंको में जमादेशा जाएगा तो 2013 में कब कहा तब के प्रधानमंत्री पत के उमीदवार नरेंदर मोदी ने कि वो हर देशवासी के खाते में 15 लाख रुपई डालेंगे सच पूछा जाए तो अमित शाहा ने ठीक ही तो कहा है कि ये एक जुमला है जुमला यानि बात कहने का अंदाज एक ठंग जिसमें कोई वादा नहीं होता फिर वादा खिलाफी का आरोप कैसा कॉंग्रेस और विपक्षी पार्टियां तो छोड़िये खुद के सहयोगियों तक के लिए सुलह सफाई गले की हड़ी बन गया तभी तो ऐसे बयान अब तक जारी हैं 2019 के रण में इन दोनों बयानों की आर में अभी और कोहरा मचेगा अमरुजाला अपनी खास सीरीज पांच साल पचास बयान में लोग सभा चुनाफ तक आपके लिए वो तमाम बयान लेकर आएगा जो इस दोना लगातार चर्चा में रहे या जिनकी फिर से सिर उठाने की आशंका है